मैं हूँ आपका दोस्त आपका आजीज सुशी कच्छवारी दोस्तो बाते होंगी बहुत सारी दिल की दिल हमेशा कुछ नो कुछ कहता रहता है कभी कभार हम दिल की बाते सुनते हैं कभी हम उन्हें नजर अंदास कर देते हैं कहते हैं कि जब कभी आप रिष्टों के बारे में सोचें तो दिल की सुने मिर्जा गालिब ने कहा है मसरूफ रहने का अंदास तुम्हें तन्हा न कर दे गालिब रिष्टे फुरसत के नहीं त EPA के महताच होते हैं किसी और ने कहा है, कोई हालात नहीं समझता, कोई जजबात नहीं समझता ये तो बस अपनी अपनी समझ है, कोई कोरा कागज भी पढ़ लेता है, तो कोई पूरी किताब नहीं समझता दोस्त, जिन्दगी बहुत खुबसुरत है, है ना? अब देखिये न, दूप में निकलो, घटाओं में नहा कर देखो, जिन्दगी क्या है, किताबों को हटा कर देखो वो सितारा है, चमक दे दो, यूहीं आँखों में, क्या जरूरी है, उसे जिस्म बना कर देखो पत्थरों में भी जुबा होती है, दिल होते है, अपने घर की दरो दिवार सजा कर देखो फासला नजरों का दुखा भी तो हो सकता है, वो मिले या न मिले हाथ बढ़ा कर देखो कुछ दिल ने कहा आपकी और हाथ बढ़ा रहा है रिष्टों को समझने के लिए रिष्टों की खुशूती को जानने के लिए आपके अनुभूँओं को शेयर करने के लिए कुछ दिल ने कहा बाते और भी मैं हूँ आपका दोस्त आपका अजीज सुशील कजवानी शीशा और रिष्टा दोनों नाजुक होते है मगर उनमें एक फर्क होता है शीशा गलती से टूटता है और रिष्टा गलत फहमी से काश की लोग समझ सकें कि रिष्टे बनाना असल बात नहीं बलकि असल बात उन रिष्टों को निभाना होता है कलपना करे कि आप इस पृत्वी पे रहने वाले एक मात्र व्यक्ती है ऐसे में आपके मन में कोई चीज करने की इच्छा ही नहीं होगी कोई पेंटिंग बनाने में क्या तुख है अगर उसे कोई भी ना देख सके किसी भी तरह के संगीत का स्रिजन करने में क्या तुख है अगर कोई भी उसे ना सुन सके किसी भी चीज का आविश्कार करने में क्या तुख है अगर कोई भी उसका इस्तेमाल ना कर सके एक जगह से दूसरी जगह तक जाने का कोई कारण नहीं होगा क्योंकि आप जिस भी नहीं जगह जाएंगे वो पुरानी जगह जैसी होगी यानि वहाँ कोई नहीं होगा आपकी जीवन में कोई खुशी या आनंद नहीं होगा दोस्तों, दूसरे लोगों के साथ संपर्क और अनुभवों से आपको जीवन में खुशी, अर्थ और उद्देश मीटा है Am I Right Friends, इसी वज़े से आपके संबंध आपके जीवन पे किसी भी दूसरी चीज़ से ज्यादा असर डालते हैं अपने सपनों के जीवन को साकार करने के लिए ये समझना ज़रूरी है दोस्तों, कि आपके संबंध इस वक्त आपके जीवन पे कैसा असर डाल रहे हैं क्योंकि संबंध मैजिकल होते हैं, जादू ही होते हैं दोस्तों इसलिए मैंने कहा, काश की लोग समझ सकें कि रिष्टे बनाना असल बात नहीं, बलकि असल बात उन रिष्टों को निभाना होता है मैं हूँ आपका दोस्त आपका अजीज सुशील गजवानी दोस्तों, मा और बेटी जुहू बीच पे वॉक करने, वॉक करते करते बेटी ने मा से पूछा प्यार के रिष्टे को हमेशा कैसे जिन्दा रखे, कैसे बनाए रखे मा ने बेटी की तरद देखा और कहा बेटी, अपनी हथेली में मुठ्छी भर रेती लो और इसे जोर से दबाए ठेक सम सैन इन या हैंड और स्क्वीज इट हाँ बेटी ने मुठ्छी भर रेती उठाई हथेली में रखकर उसे दबाया जितना ज्यादा जोर से दबाती, उतनी तेजी से रेती उसकी हथेली से छूट जाती बेटी ने कहा पर इस तरह तो रेत हाथों से निकल दी जा रही है मा मा मुश्कराई बिल्कुल बेटी अब हाथ पुरी तरग खोल दो बेटी ने अपना हाथ खुला छोड़ दिया और बाकी बची हुई रेती भी हवा में उर गई बेटी ने मा से कहा इस तरह हाथ खुला रखकर भी तो मैं रेती हाथ में नहीं रख सकती मा अब मा ने बेटी से कहा अब दुबारा थोड़ी सी रेती उठाओ और अपना हाथ आधा खुला रखो एक चमच की तरह लाइक अ स्पूल हाथ इतना बंद कि उसे बचा सके और हाथ इतना ही खुला कि वो उड़ना चाहे बेटी ने यही तरकीब करके देखी और देखा कि रेती उसके हाथ में बनी रही हवा उसे उड़ा न सकी दोस्तो रिष्टे भी इसी तरह है अगर आप अपने रिष्टे बनाय रखना चाहते हैं तो इसी तरकीब को अपनाईए रिष्टे मुफ्त नहीं मिलते मुफ्त तो हवा भी नहीं मिलती एक सांस भी तबाता है जब एक सांस छोड़ा जाता है मैं हूँ आपका दोस्त आपका अजीज सुशील गजवानी दोस्तों घर परिवार का रिष्टा कुछ ऐसा ही होता है थोड़ा खटा थोड़ा मीठा कभी नोग जोग और कभी मान मनावन इतना ही नहीं कभी घात प्रतिघात कभी शेड्यंत्र और कभी एक दूसरे के हितों के लिए जान तक दे देने का जजबा ये जजबा सिर्फ कहने सुनने तक ही सिमित नहीं होता दोस्तों व्यवार में भी दिखता है है न दोस्तों चाहर इसलिए रिष्टों के सम्मन में आम भारतिय कहावत है खून हमेशा पानी से गाड़ा होता है फैमिली रिलेशन्स को पारिवारिक रिष्टों को सहेजने समेटने की सोच हमारी परंपरा में ही रही है और यही वज़ा है जो भारत में ओध्योगिक करांती के बहुत बात तक परिवार का अर्थ जॉइन्ट फैमिली से सयूत परिवार से लिया जाता रहा है कई पीडियों के लोग एक छट की नीचे एक साथ सिर्फ रहते ही नहीं रहे हैं सभी सब के सुखदुख को अपना सुखदुख समझते रहे हैं बातें बहुत सारी मैं आपका दोस्त आपका आजीज सुशील गजभानी दोस्तो क्या रिष्टों में परस्नल स्पेस ज़रूरी है कि दोस्तो किसी भी रिष्टे में अपनों को परस्नल स्पेस देना बहुत ज़रूरी है समय के साथ लोग अपने संबनों को लेकर अव्एर हो गये हैं जागरूख हो गए है। इसी वजह से आजकल रिष्टे में परस्नल स्पेस देने की बात कही जाती है। परस्नल स्पेस का मतलब क्या है? परस्नल स्पेस का मतलब है खुद के लिए समय निकालना, अपने सेहत और भावनात्मक जरूरतों पे ध्यान देना। अच्छी जिन्दगी के लिए ये बहुत जरूरी भी है। जब रिष्टे निभाने के वज़र से व्यक्ति को खुद के लिए समय नहीं मिलता, तो कुछ समय बाद उसके मन में अपने जीवन के प्रती असंतुष्टी की भावना पनपने लगती है। अपने रिष्टे को तूटने से बचाने के लिए ये बहुत जरूरी है कि लोग दूसरों की निजी जिन्दगी में दखल अंदाजी ना करें, हस्तक्षिप ना करें। खुद आजाद रहें और दूसरों को भी आजादी दें। दोस्तों आप ही सोचें, क्या रिष्टों में परस्नल स्पेस जरूरी नहीं है। मैं हूँ आपके दोस्त आपका अजीज सुशील गच्चवान। दोस्तों रिष्टे निभाने पड़ते हैं, रिष्टे नाजिक होते हैं। दोस्तों कभी कभी आपकी जुबां से अंजाने में अदा किये गए अलफाज सामने वाले पे सदियों का बूज छोड़ जाते हैं। दोस्तों क्या आपको ने लगता कि रिष्टों की रसी तब कम दोर होती है जब इंसान गलत सही में पैदा होने वाले सवालों के जवाब भी खुद ही बना लीता है। दोस्तों तभी तो मिर्जा गालिब और एकबाल दोनों के ख्याल अलग अलग हो। मिर्जा गालिब कहते हैं उड़ने दो इन परिंदों को आजाद फिजा में गालिब जो तेरे अपने होंगे वो लौट आएंगे। और एकबाल कहते हैं ना रख उमीदे वफा किसी परिंदे से। जब पर निकलाते हैं तो अपने भी आशियाना भूल जाते हैं। रिष्टे नाजुक होते हैं। रिष्टों को निभाना पड़ता है। मैं हूँ आपका दोस्त आपका आजीज सुशील गजवानी। दोस्तों तेरी खुशियान अजीज हैं मुझको। तेरी खुशियान अजीज हैं मुझको। तुझ से हारूं तो जीत चाता हूं। दोस्तों रात का समय था साड़े दस बज़े थे। और एक नर्स अपने हॉस्पिटल के बाहर फोर्च में खड़ी थी। किसी का इंदजार कर रही थी। एक मिलिटरी जीप आती है। उसमें से एक नौजवान सेकंड लेटनेंट उतरता है। नर्स दोड़कर उसे लेने जाती है। और फिर उस सेकंड लेटनेंट को आईस्विव में ले जाती है। आईस्विव में एक पेशिंट है। पचासी नब्बे साल का एक मरीज। बहुत सीरियस हालत ने है। वो नर्स उस मरीज के बहुत करीब जाती है और उनसे कहती है आपका बेटा आ गया है। तो वो मरीज शायद सुन नहीं रहे। तो नर्स दोराती है आपका बेटा आ गया है। आपका बेटा। उसके बाद क्या होता है। मैं हूँ आपका दोस आपका आजीज सुशील गजवानी। दोस्तो नर्स उस सेकंड लेटन को उस मरीज के पास ले गई। उनसे कहा आपका बेटा आ गया है। वो सेकंड लेटनेंट उस आदमी के पास उस मरीज के पास बैट जाता है। उनका हाथ पखड़ लेता है। और उनसे आएस्ता आएस्ता बड़े प्यार से बातें करने लगता है। रात बीटने लगती है। गहरी रात हो जाती है। मरीजों के करहने की आवाज। मशीन चलने की आवाज। कहीं पे नर्सिस का आएस्ते जबोलना ये माहौल में एक अजीब सी एक मायूसी पैदा करता है। लेकिन वो नौजवान सेकेंड लेफटनेंट अपने उस मरीज से बातें कर रहा है। उनकी हिम्मत बना रहा है। कुछ नकुछ उनके कानों में कहता है। कभी कभार वो नर्स आकर उनसे कहती है कि वो चाहें तो ब्रेक लेख सकते हैं, कुछ चाय पी सकते हैं। तब तक व वो उस मरीज का ख्याल रुखेंगे। लेकिन सेकेंड लेफटनेंट मना कर देता है और उस मरीज का हाथ पकड़े हुए बहुत प्यार से, दिल से, उनसे कुछ न कुछ कहते रहता है। और फिर सुबह हो जाती है, साड़े पांच-छे बच जाते हैं। सेकेंड लेफटनेंट और उस मरीज के रुखानी रिष्टे पे बातें बहुत सारी। मैं हूँ आपका दोस्त आपका आजीज सुशील कजवानी। दोस्तों, वो सेकेंड लेफटनेंट उस मरीज से रुखानी बातें करता रहा। और फिर सेकेंड लेफटनेंट को महसूस होता है कि अब वो मरीज नहीं रहे। उनकी मृत्य हो चुकी है। वो वहाँ से उठता है और नर्स के पास जाता है और उसे कहता है कि उस मरीज की मृत्य हो गई है। तो नर्स को जो करना चाहिए वो करती है वो अपना करत्तव निभाती है और जो भी प्रोसीजर है वो फॉलोग करती है। उसके बाद वो सेकेंड लेफटनेंट के पास आती है और उसे कहती है कि आपके पिता की मृत्ति हो गई। आपके पिता का निधन हो गया। तब वो सेकेंड लेफटनेंट नर्स की तरफ देखता है और पूछता है कौन था यादमी। सेकेंड लेफटनेंट का ये सवाल नर्स को चौका देता है। कौन था यादमी। मैं हूँ आपका दोस्त आपका आजीज सुशील कच्पानी। दोस्तों नर्स ताजब में पढ़ जाती है। चौक चाती है। चकित हो जाती है। और कहती है वो आपके पिता थे। तब सेकेंड लेफटनेंट कहते हैं। मैं उनको जानता तक नहीं। मैं इससे पहले इन्हें कभी मिला ही नहीं। मैं उनको जानता ही नहीं। तब नर्स उन से पूछती है। तो फिर आपने मुझे ये बताया क्यों नहीं। तब सेकेंड लेफटन जवाब देते हैं। जवाब मुझे आईसवीयू में रात को ले गई। तब मुझे अहसास हुआ कि अब उनकी आखरी घड़ी आ गई है। और उनको इस भात का पता नहीं चलेगा कि मैं उनका बेटा हूँ या नहीं। और मैंने सोचा कि मैं अगर उनको एक सुकून दे दूँ। उनको ये तसली दूँ। कि उनका बेटा उनसे मिलने आए है, तो क्यों नहीं इसलिए मैं सारी रात उनके पास रहा उनको ये एहसास दिलाता रहा कि मैं है उनका बेटा हूँ ताकि उनकी आत्मा को उनकी रूँ को सुकून मिले दोस्तों, खून के रिष्टों के अलावा भी रिष्टे होते हैं दिल के रिष्टे, आत्मा के रिष्टे, रूहानी रिष्टे मैं हूँ आपका दोस्त, आपका अजीज सुशील का ज्वानी और इस फौजी के सेकंड लेफ्मेंट के दिल ने एक ऐसी बात की जो रूहानी रिष्टों को नई बुलंदियों तक ले गए सेकंड लेफ्मेंट ने उस मरीज को यह ऐसास दलाया कि वो ही उनका बेटा है यह सुनकर नर्स की आँखों में आँसु आ गए और उसने सेकंड लेफ्मेंट से पूछा तो फिर आप यहां क्यों आये थे तब उस सेकंड लेफ्मेंट ने कहा मैं यहां पे एक मरीज को एक खबर देने आया था नर्स पूछती हैं कौन मरीज क्या खबर थी वो तब सेकंड लेफ्मेंट कहते हैं मैं यहां के एक मरीज दौलो तरौ पाटील को ये बताने आया था कि कल उनका बेटा अजय पाटील युद्ध में शहीद हो गया तब नर्स ने क्या कहा बातें करेंगे एह मैं हूँ आपका दोस्त आपका अजीज सुशील गजवानी और फिर सेगेन लेफनन ने उस नर्स से पूछा कि क्या वो वहां के एक मरीज दौलो तरौ पाटील से मिल सकते हैं तब नर्स ने कहा जिस मरीज की आपने सारी राथ हिम्मत बढ़ाई उनके जजबादों को निखारा वही थे दौलो तरौ पाटील दोस्तों रिष्टे खून के रिष्टों के अलावा भी एक रिष्टा होता है इंसानियत का रिष्टा दिल का रिष्टा जो उस सेकिन लेफनन ने निभाया इनसान अपने जजबातों के ज़री arr, अपने रिष्टों को किस रूहानी हट तक ले जा सकता है यह सेकंड लिफ्टन ने थाबिट कर दिया इसलिए मैं कहता हूँ दोस्तों हमेशा अपने दिल की बात सुनो हमेशा अपने दिल की बात सुनो क्योंकि दिल आखिर दिल है दिल आपका आईना है अपने दोस्त अपने अजीज सुशील का जवानी को इजाज़त दीजिए गुड नाइट शुबरहत्री शबाख खेर